भारत घूमने आए एक अमेरिकी मुस्लिम कपल को हिंदू संस्कृति से इतना लगाव हो गया कि उन दोनों ने मंदिर में शादी करने का फैसला कर लिया। पुजारियों के मंत्रोच्चारण के बीच कपल ने महादेव मंदिर में 7 फेरे लिए और फिर सिंदूर दान हुआ। शादी के बाद किया मैंने कहा कि मुझे लगता है कि हिंदू धर्म में मुझे मानसिक शांति मिल सकती है। यह शादी उत्तर प्रदेश के जौनपुर में मौजूद त्रिलोचन महादेव मंदिर में हुई। अमेरिकी मूल के मुस्लिम दंपत्ति किया मैं दिन खलीफा और केशा खलीफा भारत घूमने आए थे। इस दौरान मुस्लिम दंपत्ति को हिंदू संस्कृति ऐसा भाया कि दोनों ने हिंदू रीति रिवाज से बाबा भोलेनाथ को साक्षी मानकर त्रिलोचन महादेव के मंदिर में शादी कर ली। हालांकि कपल इससे पहले भी निकाह कर चुका था। मंदिर के पुजारी रविशंकर गिरी के अनुसार दोनों की उम्र 40 और 45 के बीच है। पुजारी के अनुसार कपल पहले से शादीशुदा है। खालिद ने बताया कि वह 9 बच्चों के पिता है। वहीं पत्नी केशा खलीफा के अनुसार उनके दादा भारतीय मूल के हिंदू हैं। अमेरिकी मुस्लिम कपल का हिंदू परंपरा के मुताबिक शादी करने की घटना के आसपास के इलाकों में खूब चर्चा भी हो रही है। हिंदू रीति रिवाज से शादी करने को लेकर किया माँ ने कहा कि ऐसा लग रहा था कि जैसे मेरी ज़िंदगी से कुछ मिसिंग है। मैं भगवान के साथ डीप कनेक्शन चाहता था। हिंदू धर्म को फॉलो कर हम खुद के साथ एक बेहतर कनेक्शन डेवलप कर सकते हैं, तो मैं भगवान के साथ भी एक बेहतर कनेक्शन डेवलप कर सकता हूं। मुझे लगता है कि हिंदू धर्म से मुझे मानसिक शांति मिल सकती है। कियामदिन खलीफा अपनी पत्नी केशा खलीफा के साथ भारत घूमने आए थे। वाराणसी की घाटों, मंदिरों और दूसरे धार्मिक जगहों पर घूमने के दौरान दोनों को हिंदू संस्कृति से इतना लगाव हो गया कि उन्होंने हिंदू रीति रिवाज से वैवाहिक बंधन में बंधने का फैसला लिया। हालांकि पासपोर्ट और वीज़ा साथ में न लाने की वजह से शादी के तुरंत बाद रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट लिए बिना ही कपल को वापस लौटना पड़ा था। फिर रविवार को मुस्लिम कपल ने जरूरी कागजात दिए और सर्टिफिकेट ले गए। कियामे और केशा के साथ आए पंडित गोविंद शास्त्री ने बताया कि हिंदू रीति रिवाज से शादी की सारी रस्में पूरी की गई थीं और इसके बाद वे दोनों चले गए थे। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।